मैं इस वक्त रांची में हूं और कल जब से ये खबर आई है कि चुनाव आयोग ने hemant soren के मामले में अपनी रिपोर्ट राज्यपाल को सौंपी है, तब से jharkhand में सियासी उथल-पुथल शुरू हो गया है। hemant soren सरकार को लेकर कई सवाल उठ रहे हैं, उसके भविष्य को लेकर। हमारे साथ हैं कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष Rajesh Thakur, जो यहाँ गठबंधन में भी शामिल हैं। राजेश जी, सबसे पहला सवाल, क्या hemant soren सरकार सुरक्षित है, उसको कोई खतरा नहीं है या बोल सकते हैं?
बिल्कुल, सरकार को कोई खतरा नहीं है। अब ये अफवाहों का बाजार गर्म है और चर्चाएं हो रही हैं तो हम लोग परिचर्चा कर रहे हैं उस पर, बट ऐसी कोई बात नहीं है। ये जरूर है कि इस तरह की अफवाह फैला करके लगातार भारतीय जनता पार्टी के द्वारा ये कोशिश की जाती है कि सरकार अपदस्थ और अस्थिर करे, और जिस तरह से jharkhand में वो प्रयास कर रहे थे पिछले पंद्रह दिनों पहले, तो ये ठीक है कि जनता देखे ना देखे, कई बार ऊपर वाला भी देख रहा होता है, और जो गड्ढा हमारे लिए jharkhand में खोद रहे थे वो गड्ढे में जाके बिहार में गिर गए। बिहार हमारे बड़े भाई की तरह है। तो अफवाह फैला रहे हैं। अब आप देखिए कि इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया का कोई नोटिफिकेशन या कोई भी जजमेंट है या अनुशंसा है, ये कोई भी चीज़ चलती है तो उससे पहले सांसद को कैसे पता चल जाता है, भारतीय जनता पार्टी के नेताओं को कैसे पता चल जाता है? इसलिए हम लोग लगातार कहते हैं कि संवैधानिक संस्थाओं की स्वतंत्रता को बरकरार रखना है। जब महामहिम उतरते हैं कल रांची में और वो कहते हैं मुझे जानकारी नहीं है, तो महामहिम से ज्यादा कैसे लोग जान रहे हैं भारतीय जनता पार्टी के नेता? या तो वो अफवाह है, और अगर सच्चाई है तो ईसीआई उनके इशारे पे काम कर रहा है और उनको डिसीजन पहले बताता है, महामहिम को बाद में बताता है। तो अगर देखेंगे तो दोनों संवैधानिक संस्थाएं खतरे में हैं।
ये प्रक्रिया की बात ठीक है, लेकिन अगर सच में जो जो खबरें आ रही हैं मुख्यमंत्री डिस्क्वालीफाई होते हैं, उस स्थिति में क्या होगा?
देखिए, हम लोगों का प्री पोल अलायंस वाला गठबंधन है और उसमें हमारे पचास लोग हैं। अगर इस तरह की कोई बात होती है, अगर मगर किंतु परंतु का कोई जवाब होता नहीं है बेसिकली, लेकिन चूंकि राजनीतिक चर्चाएं हो रही है तो उस क्रम में मैं ये कहूंगा कि सब लोग मिलकर के हम लोग तय कर लेंगे, उसमें किसी को चिंता करने की आवश्यकता।
आप कह रहे हैं कि ये अफवाह है, सरकार सुरक्षित है, लेकिन चार दिन के भीतर आज दूसरी बार विधायक विधायकों की बैठक बुलाई है मुख्यमंत्री ने, तो क्या कुछ कुछ टेंशन बोले, क्या बोले इसको?
अब आप लोग इतना खबर चला रहे हैं तो उसका भी तो सम्मान करना पड़ेगा। जब ईसीआई कोई डिसीजन दे रही है या नहीं दे रही है, वो खंडन नहीं कर रही है। अगर उन्होंने कोई अनुशंसा भेजा है तो उनको बताना चाहिए कि हाँ हमने भेजा है, और महामहिम जी को मिल गया है तो तुरंत महा हमारे मुख्यमंत्री जी को अवगत कराना चाहिए।
और अगर ये लोग नहीं बोल रहे हैं तो हमें बोलना पड़ेगा, हमें चर्चा करनी पड़ेगी। हम लोग आप लोगों के सम्मान को देखते हुए कि आप जो खबर चलाते हैं उसमें कुछ ना कुछ विश्वास बचा है, इस वजह से हम लोग बैठक कर लेते हैं। और बैठक हम लोग वैसे भी लगातार करते रहते हैं।
एक आखिरी
हम लोग जनता की भावनाओं को समझते हुए लगातार जनता की अपेक्षाओं पर खरा उतरने के लिए लगातार बैठक करते हैं।
आज की बैठक में क्या होगा, आज किस बारे में बैठक?
आज भी बैठक करेंगे, चर्चा करेंगे कि क्या क्या स्थिति बनी है और किस तरह से मीडिया हाइप और सारी चीज़ें क्रिएट करके भारतीय जनता पार्टी इस सरकार को अस्थिर करना चाहती है। तो ऐसे तमाम ताकतों को कैसे मिलजुल करके नेस्तनाबूद करना है या यूँ कहिए सबक सिखाना है, वो हम लोग सिखाने का।
कांग्रेस में सब कुछ ठीक है, क्योंकि दिल्ली से मैं आया हूं और वहां कई बातें उठती रहती हैं कि कांग्रेस के विधायक एक साथ नहीं हैं, कुछ विधायक मतलब टूट भी सकते हैं। क्या कांग्रेस में सब कुछ ठीक है, कांग्रेस एकजुट है?
देखिए, अगर किसी से हिंदुस्तान की सरकार को जो और भारतीय जनता पार्टी को डर लगता है तो वो कांग्रेस पार्टी है। और जब डर लगता है तो चर्चा किसके बारे में करेंगे? चर्चा हमारे बारे में करेंगे। हमें इस तरह का, और जब जब भी कोई कुछ भी करता है तो ठीक है, वो अपनी बातें कहता है, लेकिन उनके बोलने से हमारे सेहत पे कोई असर नहीं पड़ता। ये इस तरह की बातें करते रहते हैं और हल्की बात करके भारी काम करना चाहते हैं, ये संभव नहीं।
कांग्रेस का कुनबा एक घर में है।
बिल्कुल बिल्कुल। कहीं देखिए, मैं बार बार कह रहा हूं, इसलिए बार बार कहना पड़ता है कि आप लोग बार बार पूछते हैं और वो लोग बार बार आपको बताते हैं कि भाई जो है सरकार जा रही है, कांग्रेस टूट रही है, लेकिन ऐसी कोई बात नहीं है, कहीं कोई खतरे की बात नहीं है। सभी विधायक एकजुट हैं। कल ही हम लोग मिले हैं, फिर आज मिल रहे हैं, लगातार मिलते रहते हैं, इसलिए कहीं चिंता करने की बात नहीं है।
ये ये सचमुच आखिरी सवाल,
जनता पार्टी के नेताओं को बता दीजिएगा कि वो जो कर रहे हैं तो वो बिल्ली जब दूध पीती है तो अपना आंख बंद कर लेती है।
एक आखिरी सवाल सचमुच मुझे मालूम है आपको मीटिंग में जाना है, इसको हाइपोथेटिकल सवाल आप बोलिएगा मुझे मालूम है, लेकिन अगर ये जो खबरें आई कि डिस्क्वालीफाई डिस्क्वालीफिकेशन से ज़्यादा भी कुछ फैसला हो सकता है, डिबार कर किए जा सकते चुनाव से, फिर भी आप लोग का गठबंधन एकजुट है और जो भी फैसला करेंगे हेमंत सोरेन आपको मंजूर हो?
बिल्कुल एकजुट है। और फैसले की बात है, जहां तक सब लोग साथ ही तो बैठ रहे हैं, सब लोग मिलकर के फैसला लेंगे, इसमें कहीं किसी को फैसला लेने की जरूरत नहीं। हम लोग सब लोग मिलकर के फैसला लेंगे और एक अच्छा फैसला लेंगे, उसके लिए बिल्कुल चिंता करने की जरूरत नहीं है। हम लोग पूरी तरह से एकजुट हैं और आ, हम ये कह सकते हैं कि सरकार को कोई चैलेंज नहीं है।
बहुत बहुत शुक्रिया। तो बीजेपी अफवाह फैलाने की कोशिश कर रही है, लेकिन महागठबंधन, यहाँ जो गठबंधन है यूपीए का, वो एकजुट है, कांग्रेस एकजुट है और हेमंत सोरेन सरकार को कोई चैलेंज नहीं है, ये कहना है कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष का। कैमरामैन हेमंत के साथ प्रशांत, एबीपी न्यूज़, रांची।